नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि पौधा से परिचित कराने वाला हूं। दोस्तों, इस पौधे को देखें और अच्छे से पहचानें। इस पौधे घर के आसपास, रोड के साइड में, नदी के किनारे में, सभी जगह में ऐसे देखने के लिए मिलता है। इस पौधे दो प्रकार के होते हैं, एक पीले रंग वाली होता है और दो सफ़ेद रंग वाली फूल होता है। लेकिन दोस्तों, इसका औषधि गुण दोनों में समान है। इस पौधे एक फीट से दो फीट लंबाई होती है। तो दोस्तों, इसके क्या-क्या फायदे हैं हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो पूरा देखें। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मलेरिया बुखार की समस्या है या फिर ठंड के वजह से बुखार हो गया है तो क्या करना है, इसके पत्ते को गाढ़ा बनाकर पीने से मलेरिया बुखार ठीक हो जाता है। इसके साथ साथ अगर इसके जड़ को और बीज को चूर्ण बनाकर मंजन करने से दांतों का हर समस्या दूर होता है। साथ ही साथ अगर सर दर्द का समस्या है, सर बहुत दुखने लगता है तो क्या करना है, इसके पत्ते को लेप बनाकर माथे पे लगाने से सर दर्द में तुरंत आराम मिलता है। तो दोस्तों, इस पौधे को तो आप पहचान लिया होगा। अगर जब भी ऐसा समस्या आए तो इस पौधे का इस्तेमाल जरूर करें। तो दोस्तों, आज का ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।